हेलो एब्रीवन वेल्कम बैक टू मैं चैनल तो आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ सबसे फेमस मार्केट बैंडर लिंकिंग रोड का लेटेस्ट कलेक्शन पहले तो आपको यह मार्केट में आने के लिए बैंडर स्टेशन पे आके रिक्षा से दस या पंदरा रुपए में लिंकिंग रोड पे आपको चोड़ देंगे यह आप चलके भी आ सकते हो बस पास दस मिनिट का रस्ता है तो यह बात ध्यान में रहे कि हमें इस मार्केट मे हमें बहुत बहुत जादा बार्गेन करना है क्योंकि सभी चीज की प्राइज हमें डबल से बताई जाती तो यहां सभी चिकनकारी कुर्ती या जो भी ट्रेंडिंग पे कुर्ती है वनपीस है सब अवेलेबल है और उसकी प्राइज वह आपको 1250 1850 ऐसे ही बताएंगे पर 700 या 800 के बीच में आ जाएगी बस बार्गेन करना है और सभी कुर्ता सेट्स में आपको साइजेस अवेलेबल होती है एस तू एकसे और कलर्स भी आपको मिल जाते तो कौन से भी फेस्टीवल्स में यह ट्रेडिशनल वेर बहुत अच्छा लगता है यह डेली वेर की कुर् सबकी प्राइस अलग अलग है बस हमें बार्गेन करना है तो कुंसा भी टॉप आप लो तो वह 150 या 200 के बीच में ही लेना या कुंसा प्रिंटेट वगरा रहेगा तो उसकी प्राइस जाधा से जाधा 250 तक ही रहती है आप जैसे के आप देख सकते हो वहां गंस का बहुत ज उन से मार्केट में आए तो बीना बार्गेंग के वह हमें रूड भी सकते तो यहां सेंडों में भी बहुत ज्याधा वारैटिस थी और उसकी प्राइस 150 में आपको दे सकते और ज्यादा लिए तो वह आपको 100 भी लगा सकते तो बस बार्गेंग करना तो कुपडों के साथ सत्वा ज्वेलरी का भी बहुत बड़ा स्टॉक है और यह आपको जो भी ज्वेलरी दिख री वह कुंसा भी लो उन्होंने प्राइस बोला कि 50 रूपीज और बहुत-बहुत अच्छा स्टॉक है कि आप रेडिशनल वेयर के लिए वेस्टन वेयर के लिए सब इयरिंग और यह सब ट्रेंटी टॉप से पहनने के बाद बहुत ज्यादा अच्छी दिखती है वह पर्सनालिटी पर यह टॉप्स बहुत सूट करते हैं तो इसकी प्राइस टूफिप्टी तक है और वह अगर 300 बोले तो वह कम भी कर सकते तो आप बार्गेन करना यह वनपीस भी बस 200 रूपीस में और यह कलरफूल जैकेट्स भी आपको 500 या 600 बोलेंगे पर 300-350 तक ही वह आते तो आपको बार्गेन करना है यह मेरे वीडियो में बहुत बार बोला है पर बार्गेन ही करना है क्योंकि वह बहुत ज्यादा प्राइस बताते हैं यानि कि डबल की प्राइस जैकेट्स के साथ साथ आपको बहुत सरे जौगर्स, जीन, बैंड्स, वाइड लेग या स्ट्रेट्ट पैनड्स भी अवेलेबल है, बहुत से हुडी, स्वेशpha तो हुडी की प्राइस रहती है, 300 या 250 में भी हुडी मिल जाती है और स्वेश mistake 400 में तो ये बहुत सारे डंगरी के पैटन्स थे तो डंगरी के पैटन्स में सबकी प्राइज अलग अलग थी तो ज्यादा से ज्यादा 400-450 तब उसका प्राइज है तो मार्केट में हमें ऐसे बहुत सारे 100 रूपीज में टॉप्स मिल जाते बस हमें ढूंडना है और ये जो भी एरिंग से वो सब 100 रूपीज में है कौन सा भी ले लो 100 रूपीज में और वो एरिंग के पैटन से वेस्टन या ट्रेडिशनल आपको जैसे चाहिए आप वैसे ले सकते हो बट आपको अच्छे से बारगें करना है यहां भी बहुत सारे अच्छे अच्छे टॉप्स थे बस 200 रूपीज में आप देख सकते हो जो भी प्रिंटेड स्कर्ट्स वगेरा थे तो उसकी भी प्राइस 250 या 300 ही है जैसे कि क्लोच में आपको बहुत सारी वराइटीज दिखते हैं वैसे आपको सैंडल्स में भी बहुत जादा वराइटीज दिखेगी हील्स या फ्लैट्स में या वो कोलापूरी स्टाइल में सैंडल्स रहती है वह भी वहाँ सब थी तो आप देख सकते हो उस सैंडल्स का कलेक्शन सैंडल्स ज्यादा से ज्यादा 150 200 या 250 में ही आते ज्यादा उनको नहीं देना है तो यह बहुत सारा शूज भी थे बच्चो शूज की प्राइज अलग-अलग होती है शूज में सभी जगब बहुत ज्यादा बारगेनिंग होती है तो हमें वह बोलने के लिए 1200 कोल सा भी रेड़ बोल सकते हैं तो वह ज्यादा से ज्यादा 400 या 500 में ही आते हैं हाँ सोवाला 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 तो आपको बाहर बहुत सारे 100 रुपीज में टॉप मिल जाएंगे पर ये जो भी टॉप आप दुकान में देखते हो तो उसकी प्राइस ज्यादा से ज्यादा 250-300 तक रहती है वो जो भी फ्लोरल ड्रेस प्लोर्स से बॉड़ी फीट ड्रेसे से वह आपको 350 तक मिल जाएंगे यहां बहुत सारे पार्टी वेर ड्रेसे से लॉंग वनपीस हैं गाउन्स है तो उसकी प्राइस 450 तक है आप गाउन्स में भी सबी साइजेस अवेलेबल रहती है यहां जो भी गाउन्स लॉंग ड्रेसेस लगा पर वह जादा से जादा 400 या 450 500 में ही आएंगे अगर जीन्स में भी आपको बहुत सारे पैटन्स दिख जाएंगे तो ट्रैक्स मिल जाएंगे जोगर्स मिल जाएंगे वह 300 तक ही आते कौन सा बिलो 300 और अगर हमें अच्छे कॉलिटी वाली जीन्स चाहिए या ट्रैक्स चाहिए ट्रैक्स तो 200-250 में भी मिल जाएंगे पर अगर जीन्स अच्छी चाहिए तो 400 टक हमको जीन्स अच्छी मिल जाती है आप देख सकते हो कितना कलेक्शन अवेलेबल है मार्केट में जीन्स, टॉप, गाउन्स सबके साथ साथ बैक्स भी बहुत अच्छे अवेलेबल है सबी टाइप्स के बैक्स आपको यहां दिख जाएंगी तो बैक का प्राइस सबका अलग-अलग होता है जादा से जादा 250-300 तक वो बैग हमें मिल जाती है स्कूल बैग, हैंड बैग के साथ साथ बहुत सारे बैल्ट भी अवेलेबल है आप देख सकते हो यह सभी ट्रेंडिंग बैल्ट से और उसका प्राइस बस 150 ही है मेक अप का भी सभी कलेक्शन आपको दिख जाएगा एफ़रेबल मेक अप के साथ साथ यहां बहुत सारे जवेलरी सिंगल चैन्स आपको मिल जाहेंगे वो भी बस कौनसा भी लो 100 रूपीज तो यहां काफी ब्रेंडिड आपको मिल जाएगा और ब्रेंडिड की प्राइस भी बहुत कम रहती है उन्होंने 350 मुझे लाइनर का बूला था पर बाद में और 250 में देने वाले थे तो जैसे बाहर बहुत सारे टॉप्स थे वैसे ही आपको 200 में कौनसा भी स्वेट शट मिल सकता है बस आपको अच्छा कॉलिटी वाला ढूनना होता है आप देख सकते हो उधर जारा का स्वेट शट लिखा हुआ है पर वो ओरिजनल जारा नहीं है वो फर्स्ट कॉपी ही रहता है यही 500 का जैकेट आपको बारगेन करकी 350 तक भी मिल सकता है 100 बारगेन करना और बहुत सारे टॉप्स इदर थे मुझे लेना नहीं था इसलिए मैंने जादा बारगेनिंग नहीं की डेली यूज के लिए भी घर में पहलने के लिए आपको बहुत सारे टॉप्स मिल जाएंगे टी-शर्ट मिल जाएंगे बस 100, 150 या 200 रूपीज में तो यहां भी 100 रूपीज में बहुत अच्छे अच्छे टॉप्स टी-शर्ट मिल रहे थे आपको एक बात ध्यान में रखनें कि जब भी आप बैंडरा लिंकिंग रोड आओ तो आपको वीक डेज में ही आना है क्योंकि वीकेंड डेज में बहुत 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 बीड रहती तो ताकि हम अच्छे कॉलिटी वाली टी-शर्ट स्टॉप्स हम चून सके यह सभी जैकेंड डंगरी की प्राइस सबकी अलग-अलग है और कॉलिटी भी बहुत अच्छी है तो अगर बार्गेंग करना है तो आपको 350 या 400 में ही वो देंगे आप पराइटीज देख लो और यह मार्केट की एक खासियत है कि यहां चिकन कारी के पैटन में आपको सारी कुर्ती में कुर्ता सेट्स वगरा सब मिल जाएगा और इसके साइजेज भी सब अवेलेबल है और कलर्स भी बच्चों के लिए भी यहां बहुत अच्छा कलेक्शन है बहुत सारे पैटन्स आपको मिल जाएंगे और साइजेस का भी कोई इश्यू नहीं है प्राइज सब का अलग-अलग होता है तो आप अच्छे से बार्गें करना अगर आपको साइज के वज़े से या फिर कौन से पैटन कर रहे के वज़े से आपको एक्स्चेंज करना है तो आप एक्स्चेंज भी कर सकते हो ऐसे यह इनफर्मेटिव वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब कर दो अगर सब्सक्राइब आपने नहीं किया है तो आपको नोटिफिकेशन नहीं आए तो वीडियो को लाइक भी कर दो शेयर भी कर दो